नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर vipakshi ekta को लेकर कई दलों के नेता कसरत कर रहे हैं। बता दें कि यूपी में vipakshi ekta की राह कैसे तय होगी ये अभी तय नहीं है। इसी बीच सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष om prakash rajbhar ने दावा किया है कि अगर सपा, बसपा, लोकदल, कांग्रेस, जदयू और हम सब एक साथ आ जाए तो प्रदेश के 70 प्लस सीटें जीत पाएंगे। बता दें, om prakash rajbhar शुक्रवार को आजमगढ़ शहर से सटे बेलनाडी गांव में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन में मीडिया कर्मियों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वो पूर्वांचल को अलग राज्य, जाति जनगणना की मांग से पहले कह रहे कर रहे हैं। ये मांग अब भी जारी है। 2024 के चुनाव में सत्ता या विपक्ष की तरफ जाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि अभी इस संबंध में उनकी किसी भी पार्टी से बातचीत नहीं हुई है। तो वही 7 अक्टूबर को पटना में रैली है और उससे पहले या फिर उसके बाद अगर किसी पार्टी से बात बनती है तो इसकी जानकारी आपको दी जाएगी। एनडीए के साथ ही पीडीए के सवाल पर OP Rajbhar ने कहा कि विपक्ष में रहने पर ही पीडीए याद आता है। पीडीए को मजबूत करना है तो कांग्रेस, सपा, बसपा, आरएलडी, जदयू को एक मंच पर आना होगा। अगर ऐसा होता है तो वो खुद उस मंच पर मौजूद रहेंगे। सब्जियों के बढ़े दामों पर उन्होंने कहा कि बरसात के मौसम में हर सब्जी का दाम बढ़ जाता है, ये हर साल का इतिहास है। तो वहीं पीसीएस अधिकारी ज्योति मौर्य के उनके पति से विवाद के संबंध में इस सवाल पर किया गया तो उस पर राजभर ने कहा कि अगर पुरुष करे तो रामलीला और महिला करे तो कैरेक्टर ढीला। एक महिला ने पति को छोड़ा तो पूरे देश में बवाल है, लेकिन लाखों पुरुष ने महिलाओं को छोड़ा तो किसी की हिम्मत नहीं हो पाई बोलने की। इस पर विचार होना चाहिए, ये सोशल मीडिया की देन है। कुछ लोगों को कोई काम नहीं है तो वो सोशल मीडिया में ही मजे लेते रहते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।